नमस्कार, आप देख रहे हैं REWARI UPDATE और आज दिन भर की खबरों पर नजर डालें उससे पहले बात कर लेते हैं कोरोना अपडेट्स की। जिला प्रशासन की तरफ से हेल्थ बुलेटिन जारी कर दिया है, जिसमें ये कहा गया है कि अभी तक जिले में 3,315 सैंपल्स लिए गए हैं, जिनमें से 368 जो, अ, सैंपल्स लिए गए थे उनकी रिपोर्ट आना अभी बाकी है, जबकि उनमें से 63 लोग अभी तक पॉजिटिव कंफर्म हो चुके हैं, जिनमें से 20 स्वस्थ होकर अपने घर लौट चुके हैं। यानी अभी जिले में 43 लोग एक्टिव है, जिनका अलग-अलग अस्पतालों में इलाज चल रहा है। आज भी नए 2 पॉजिटिव केस कंफर्म हुए हैं। पहला केस गांव कालूवास से कंफर्म हुआ है और जो दूसरा केस है वो धारूहेड़ा के बांस रोड से है। इन दोनों ही इलाकों में जिला प्रशासन की तरफ से मेडिकल प्रोटोकॉल के तहत जो कार्रवाई की जाती है आगामी, वो शुरू कर दी गई है। साथ ही जो कल, अ, नए केस सामने आए थे उन इलाकों को कंटेनमेंट जोन घोषित करके उस इलाके को सैनिटाइज कराया जा रहा है और वहाँ, अ, के लोगों की स्क्रीनिंग कराई जा रही है। इसके साथ ही जो अलग-अलग केस सामने आ रहे हैं उनकी कॉन्टैक्ट हिस्ट्री के आधार पर भी लगातार सैंपल्स लिए जा रहे हैं। हालांकि जिला प्रशासन की तरफ से अभी ये साफ नहीं किया जा रहा कि कितने, अ, तारीख तक के सैंपल्स की रिपोर्ट आ चुकी है, क्योंकि 3 दिन पहले तक जो कोरोना बुलेटिन जिला प्रशासन की तरफ से जारी किया जाता था उसमें ये कहा जाता था कि फला तारीख तक के जो सैंपल्स लिए गए थे उन सभी की रिपोर्ट आ चुकी है। हालांकि अब 2-3 दिनों से जो प्रेस नोट जारी किया जा रहा है उसमें इस तरह की कोई जानकारी नहीं दी जा रही है। हालांकि जो लोग हैं वो लगातार ये सवाल भी पूछ रहे हैं कि उन्होंने 4 दिन पहले सैंपल्स दिया था, 5 दिन पहले सैंपल दिया था, उनकी रिपोर्ट नहीं आई या आई भी तो उनको जानकारी नहीं है। तो ऐसे में फिलहाल स्पष्ट करना चाहिए स्वास्थ्य विभाग को कि कब तक के, अ, जो सैंपल्स लिए गए थे उनकी रिपोर्ट आ चुकी और जो ये बाकी, अ, जो सैंपल्स, अ, की रिपोर्ट पेंडिंग है, 300, अ, जो 68 सैंपल्स की रिपोर्ट पेंडिंग है, ये कब तक आएगी और रोजाना कितने सैंपल्स लिए गए हैं, इनकी अलग से जानकारी देनी चाहिए। इसके साथ ही आपको बता दें कि, अ, जो कंटेनमेंट जोन घोषित किए हैं वो धावड़ा का जो रामनगर है उससे संबंधित उसके आसपास का जो इलाका है वो कंटेनमेंट जोन घोषित किया है। साथ ही रेवाड़ी शहर का, अ, जो विश्वकर्मा, अ, स-, अ, स्कूल है, अ, झज्जर चौक और रेलवे चौक के बीच का जो हिस्सा है उसको कंटेनमेंट जोन और बफर जोन घोषित किया गया है। इसके अलावा भी अलग-अलग स्थानों को जहां नए केस मिले थे उनको कंटेनमेंट जोन घोषित किया है। किसी को भी इससे संबंधित कि वो कंटेनमेंट जोन में है या नहीं है या बफर जोन में है, तो इससे संबंधित किसी को अगर जानकारी चाहिए तो जिला प्रशासन की तरफ से rewari dot G O V dot in पर एक नोटिफिकेशन डाल दिया जाता है, जिस पर ये तमाम जानकारी आप जाकर देख सकते हैं।
इसके अलावा आपको बता दें कि कल 8 तारीख से अनलॉक 1 का जो फेस 1 है वो शुरू हो गया है। जिला प्रशासन की तरफ से रेस्टोरेंट, होटल और जो धार्मिक स्थल है उनको खोलने की अनुमति नहीं दी गई थी। मॉल जो शॉपिंग कॉम्प्लेक्स है वो आज खोल दिए गए। रेवाड़ी का जो बीएमजी मॉल है वो आज खोल दिया गया। जो गाइडलाइन सरकार की तरफ से, जिला प्रशासन की तरफ से जारी की गई थी, उन गाइडलाइन का पालन करते हुए ही आज मॉल खोला गया है। साथ ही आज जो धर्म प्रतिनिधि, जो अलग-अलग मंदिरों के अलग-अलग जो धार्मिक स्थान है उनके जो प्रतिनिधि थे, उन्होंने आज जिला सचिवालय पहुंचकर जिला उपायुक्त के साथ बैठक की, जिसमें उन्होंने ये कहा कि वो पहले ही सहमति जता चुके हैं कि 30 तारीख तक वो धार्मिक स्थल नहीं खोलेंगे, जिसका जिला उपायुक्त ने स्वागत किया और कहा कि जो धार्मिक धर्म प्रतिनिधि है उन्होंने सही फैसला लिया है और उनका वो स्वागत करते हैं। यानी अब जो धार्मिक स्थल है वो 30 तारीख तक बंद रहेंगे, उसके बाद जो आदेश आते हैं उसके बाद धार्मिक स्थल खोले जाएंगे, नहीं खोले जाएंगे, ये आगे की बात है।